हाय गाइस, BSc nursing का नंबर वन चैनल Study Medium में आप सभी का स्वागत है। अगर BSc नर्सिंग का आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो ये सीरीज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप सभी को क्लासेज एक साथ देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, और अगर आप अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे ऐप के साथ जुड़ जाएं, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। वहाँ पे आपको कोर्स भी मिल जाएगी जो सबसे सस्ती होगी। वहाँ पे आपको पीडीएफ भी मिलेगा। अगर ये पीडीएफ आप पढ़ लेते हैं तो इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं पूछा जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन है, स्टेथोस्कोप ध्वनि के किस सिद्धांत पर कार्य करता है? परावर्तन, अपवर्तन, विवर्तन या ध्रुवण। तो स्टेथोस्कोप ध्वनि के परावर्तन के सिद्धांत पर काम करता है। स्टेथोस्कोप ध्वनि के परावर्तन के सिद्धांत पर काम करता है क्योंकि कंपन के कारण डायफ्राम में कंपन होती है। So correct answer option A. अगला क्वेश्चन है, प्रतिध्वनि तरंगें किसके कारण उत्पन्न होती है? अपवर्तन के कारण, अवशोषण के कारण या परावर्तन के कारण या विवर्तन के कारण। तो प्रतिध्वनि तरंगें परावर्तन के कारण उत्पन्न होती है। परावर्तन प्रकाश का किसी सतह से टकराकर लौट आना ही प्रकाश का परावर्तन कहलाता है। Correct answer option C. Next question है, जब सेना पुल को पार करती है तो सैनिकों को कदम से कदम मिलाकर ना चलने का निर्देश दिया जाता है क्योंकि दाब बढ़ने से पुल टूटने का खतरा रहता है, पैरों से उत्पन्न ध्वनि के अनुनादन के कारण पुल टूटने का खतरा रहता है, या डॉपलर प्रभाव के कारण पुल टूटने का खतरा रहता है, या इनमें से कोई नहीं। तो जब सेना पुल को पार करती है तो सैनिकों को कदम से कदम मिलाकर चलने का निर्देश दिया जाता है क्योंकि पैरों से उत्पन्न ध्वनि अनुनादन के कारण पुल टूटने का खतरा रहता है। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम रेडियो के घुंडी घुमाकर विभिन्न स्टेशनों के कार्यक्रम सुनते हैं, यह संभव है? अनुनाद के कारण, विस्पंद के कारण, व्यक्तिकरण के कारण या विवर्तन के कारण। तो हम रेडियो के घुंडे घुमाकर विभिन्न स्टेशनों का कार्यक्रम सुनते हैं, यह अनुनाद के कारण होता है। Correct answer option A. Next question है, जब हम कमरे के अंदर बैठे रहते हैं तो यद्यपि हम बराबर के कमरे में बातचीत करने वाले व्यक्तियों को देखते हैं तो नहीं, परंतु उनकी आवाज़ अवश्य सुन लेते हैं। इसका कारण है ध्वनि का परावर्तन, अपवर्तन, व्यतिकरण या विवर्तन। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी होगा, विवर्तन के कारण। जब हम कमरे के अंदर बैठे रहते हैं तो बराबर के कमरे में बातचीत करने वाले व्यक्तियों को देखते तो नहीं है, परंतु उसका आवाज़ अवश्य सुन लेते हैं। Correct answer option D.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी ध्वनि स्रोत की आवृत्ति में होने वाले उतार चढ़ाव को कहते हैं रमन प्रभाव, डॉपलर प्रभाव, क्रॉम्पटन प्रभाव या प्रकाश विद्युत प्रभाव। तो किसी ध्वनि स्रोत की आवृत्ति में होने वाले उतार चढ़ाव को डॉपलर का प्रभाव कहा जाता है। Correct answer option B. Doppler प्रभाव। डॉपलर प्रभाव जब किसी ध्वनि स्रोत और श्रोता के बीच आपेक्षिक गति होती है तो श्रोता को जो ध्वनि सुनाई पड़ती है उसकी आवृत्ति मूल आवृत्ति से कम या अधिक होती है और इसी को डॉपलर प्रभाव कहा जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉपलर प्रभाव संबंधित है ध्वनि से, विद्युत धारा से, ताप से या प्रकाश से। तो डॉपलर प्रभाव संबंधित होता है ध्वनि से। Correct answer option A. अगला क्वेश्चन है, पास आती हुई रेलगाड़ी की सीटी की आवृत्ति या तीक्ष्णता बढ़ती जाती है, ऐसा किस घटना के कारण होता है? बिग बैंग सिद्धांत, डॉपलर प्रभाव, चार्ल्स नियम या आर्किमिडीज का सिद्धांत। तो पास आती हुई रेलगाड़ी किसी सीटी की आवृत्ति या तीक्ष्णता बढ़ती जाती है या डॉपलर प्रभाव के कारण होता है। Correct answer option B. अगला क्वेश्चन है, आर्द्र वायु में ध्वनि का वेग शुष्क वायु की तुलना में अधिक होता है क्योंकि आर्द्र वायु में शुष्क वायु की तुलना में घनत्व अधिक होता है, शुष्क वायु की तुलना में घनत्व कम होता है, या शुष्क वायु की तुलना में दाब अधिक होता है, या शुष्क वायु की तुलना में दाब कम होता है। आर्द्र वायु में ध्वनि का वेग शुष्क वायु की तुलना में अधिक होता है क्योंकि आर्द्र वायु में शुष्क वायु की तुलना में घनत्व कम होता है। Option B correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? ध्वनि का वेग माध्यम की प्रकृति पर निर्भर नहीं करता, गैसों में अधिकतम और द्रवों में न्यूनतम होता है, ठोसों में अधिकतम और द्रवों में न्यूनतम होता है, ठोसों में अधिकतम और गैसों में न्यूनतम होता है। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ध्वनि का वेग ठोसों में अधिकतम और गैसों में न्यूनतम होता है। Option D is the right answer. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? गैसों में ध्वनि की तरंगों की प्रकृति अनुदैर्ध्य होती है, यह सही है। 20 हर्ट्ज से कम आवृत्ति की ध्वनियां तरंग अपेक्षाकृत प्रबल होता है, यह गलत है। उच्चतर आयामों वाली ध्वनि तरंगें अपेक्षाकृत प्रबल होता है, यह सही है। और उच्च श्रव्य आवृत्तियों वाली ध्वनि तरंगें तीक्ष्ण होती है, यह भी सही है। So correct answer option number B, 20 hertz से कम आवृत्ति की ध्वनि तरंगें अपेक्षाकृत प्रबल होती है, यह सही नहीं है। Option B is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक जैव पद्धति जिसमें पराश्रव्य ध्वनि का उपयोग किया जाता है, इसके ऑप्शन है सोनोग्राफी, ईसीजी, ईईजी या एक्सरे। तो एक जैव पद्धति जिसमें पराश्रव्य ध्वनि का उपयोग किया जाता है वह सोनोग्राफी होता है। Option A is the right answer. Next question है, कौन सी तरंगें शून्य में संचरण नहीं कर सकती? प्रकाश, ऊष्मा, ध्वनि या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ध्वनि तरंगे शून्य में संचरण नहीं कर सकती क्योंकि ध्वनि तरंगे को संचरण करने के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता होती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिल्लाते समय व्यक्ति हमेशा हथेली को मुंह के समीप रखता है क्योंकि उस स्थिति में ध्वनि ऊर्जा सिर्फ एक ही दिशा में इंगित होती है, या ध्वनि पूर्णता ध्वनि की बढ़ जाती है, या ध्वनि स्वर का उतार चढ़ाव बढ़ जाता है, या इस कार्यवाही का ध्वनि पर कोई प्रभाव नहीं होता। चिल्लाते समय व्यक्ति हमेशा हथेली को मुंह के समीप रखता है क्योंकि उस स्थिति में ध्वनि ऊर्जा सिर्फ एक ही दिशा में इंगित होती है। Correct answer option A. Next question है, वह उपकरण जो ध्वनि तरंगों की पहचान तथा ऋजुरेखन के लिए प्रयुक्त होता है वह कहलाता है रडार, सोनार, पुकार या उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा, सोनार, जो ध्वनि तरंगों की पहचान तथा ऋजुरेखन के लिए प्रयुक्त होता है। Option B is the right answer. Sonar द्वारा पानी में पराश्रव्य तरंगें उत्पन्न करके वस्तुओं का पता लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब हम जल के नीचे सुराही भरने के लिए रखते हैं तो जैसे जैसे सुराही भरती जाती है वैसे वैसे हमें विशेष प्रकार की ध्वनि सुनाई देती है। इसका कारण है विवर्तन, व्यतिकरण, अनुनादन या परावर्तन। तो जब हम जल के नीचे सुराही भरने के लिए रखते हैं तो जैसे जैसे सुराही भरती जाती है वैसे वैसे अलग अलग प्रकार की ध्वनियाँ सुनाई देती है। इसका रीजन होता है अनुनाद। Correct answer option C. Next question है, रेडियो का समस्वरण स्टेशन उदाहरण है परावर्तन, अनुनाद, व्यतिकरण या अपवर्तन। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा, रेडियो का समस्वरण स्टेशन अनुनाद का एग्जाम्पल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब किसी स्थान पर दो लाउड स्पीकर साथ साथ बजते हैं तो किसी स्थान विशेष पर बैठे श्रोता को इसकी ध्वनि नहीं सुनाई देती है, इसका क्या रीजन है?
परावर्तन, व्यतिकरण, अपवर्तन या अनुनाद। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा व्यतिकरण। जब किसी स्थान पर दो लाउडस्पीकर साथ साथ बजता है तो किसी स्थान विशेष पर बैठा श्रोता इसकी ध्वनि नहीं सुन सकता। इसका रीजन व्यतिकरण होता है। व्यतिकरण जब समान आवृत्ति के दो प्रकाश तरंगे किसी माध्यम में एक ही दिशा में गमन करती है तो उनके अध्यारोपण के फलस्वरूप प्रकाश की तीव्रता में परिवर्तन हो जाता है, इसे ही व्यतिकरण कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इको साउंडिंग प्रयोग होता है ध्वनि में कंपन उत्पन्न करने के लिए, ध्वनि की आवृत्ति बढ़ाने के लिए, समुद्र की गहराई मापने के लिए, ये उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इको साउंड का प्रयोग किया जाता है समुद्र की गहराई को मापने के लिए। करेक्ट आंसर ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश छोटे छोटे कणों से मिलकर बना है जिसे कहते हैं परमाणु, न्यूट्रॉन, पॉजिट्रॉन या फोटोन। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, प्रकाश छोटे छोटे कण से मिलकर बना होता है जिसे फोटोन कहते हैं। इसका करेक्ट आंसर फोटोन। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए, सभी के साथ शेयर कीजिए और चैनल को SUBSCRIBE कीजिए। और तैयारी को अच्छे से करना है तो आप हमारे ऐप के साथ जुड़ जाएं, वहां पे आपको पेड कोर्स मिल जाएगा बहुत ही सस्ते में। और अगर PDF डाउनलोड करना है तो वो भी आपको हमारे ऐप में ही मिलेगा, बहुत ही शानदार 10,000 क्वेश्चन के साथ। अगर ये PDF आप पढ़ लेते हो तो एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। अधिक जानकारी के लिए हमारे इस नंबर पर संपर्क करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।